Welcome friends, आज हम अबैकस में स्मॉल फ्रेंड और बिग फ्रेंड के कॉम्बिनेशन फार्मूला को समझेंगे। जैसे हमने पिछले ट्यूटोरियल में कुछ स्मॉल फ्रेंड और बिग फ्रेंड से रिलेटेड कुछ सम्स किए थे, कुछ कैलकुलेशंस परफॉर्म की थी, तो हम देखते थे कि कुछ सम्स जिन्हें हम स्मॉल फ्रेंड या बिग फ्रेंड या डायरेक्टली परफॉर्म नहीं कर सकते, तो उस टाइम पे हम कॉम्बिनेशन फार्मूला यूज करते हैं। इसे हम कॉम्बिनेशन प्लस फार्मूला भी कह सकते हैं। वैसे बेसिकली हम इसे स्मॉल फ्रेंड और बिग फ्रेंड का कॉम्बिनेशन फार्मूला कहते हैं। हम देखते हैं कि जैसे plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, जिन्हें हम डायरेक्टली या स्मॉल फ्रेंड या बिग फ्रेंड की हेल्प से सॉल्व करते, करते थे। जैसे हमारे पास कुछ और थे, जैसे कुछ और सम जैसे plus six, plus seven, plus eight, जिन्हें हम डायरेक्टली या बिग फ्रेंड की हेल्प से सॉल्व करते थे। अगर सपोज कुछ ऐसी कैलकुलेशन, कैलकुलेशंस हैं जिन्हें हम डायरेक्टली या स्मॉल फ्रेंड और बिग फ्रेंड की हेल्प से सॉल्व नहीं कर सकते, तो उस समय पे हम प्लस कॉम्बिनेशन फार्मूला यूज करते हैं, जो कि स्मॉल फ्रेंड और बिग फ्रेंड का कॉम्बिनेशन होता है। जैसे सपोज हम यहाँ पे कुछ करना चाहते हैं जीरो प्लस सिक्स, तो जीरो प्लस सिक्स करने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारी यूनिट रोड है आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी वैल्यू सेट है जीरो, यहाँ पे हम जीरो प्लस करना चाहते हैं तो हम सिंपली क्या करेंगे, अपर बीट को मूव डाउन करेंगे और नीचे से एक बीट को एक साथ इंडेक्स फिंगर और थंब की हेल्प से पिंच करेंगे, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा zero plus six is equal to six. अब हम रीसेट करते हैं बीट्स को। अगर हम करना चाहते हैं वन प्लस सिक्स, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से वैल्यू सेट करेंगे वन अबैकस बोर्ड पे, यूनिट रोड में आप देख सकते हैं। इसमें हम सिक्स को ऐड करना चाहते हैं तो हम सिंपली जो फाइव अपर बीड है इसे हम डाउन करेंगे और नीचे से एक बीड को मूव अप करेंगे, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा सेवन, क्योंकि one plus six is equal to seven. आप यहाँ पे एक चीज का ध्यान देंगे कि जो जीरो प्लस वन है, सिक्स, वन प्लस सिक्स है, इन्हें हम क्या करते हैं डायरेक्टली इनको, इनकी कैलकुलेशंस को परफॉर्म कर सकते हैं। अब हम सपोज करना चाहते हैं वन प्लस सिक्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, रीसेट करेंगे अबैकस बोर्ड को। नेक्स्ट कैलकुलेशन हम करते हैं two plus six. Two plus six के लिए पहले वैल्यू सेट करेंगे टू, टू बीट्स को ऊपर की तरफ मूव करेंगे, सिक्स इसमें ऐड करना है तो अपर बीट को डाउन करेंगे और नीचे से एक बीट को मूव अप करेंगे, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा एट, क्योंकि two plus six is equal to eight. अब हम रीसेट करते हैं अबैकस बोर्ड को। नेक्स्ट हम करना चाहते हैं थ्री प्लस सिक्स, थ्री में सिक्स को ऐड करने के लिए थ्री वैल्यू सेट करेंगे, तीनों बीट्स को एक साथ ऊपर की तरफ मूव करेंगे।
इसमें हमें सिक्स ऐड करना है तो हम यहाँ पे देखते हैं कि हमारे पास जो बीड्स है सिक्स वो अवेलेबल हैं, तो यहाँ पे हम इसको डायरेक्टली परफॉर्म करेंगे। ऊपर से बीड को नीचे करेंगे, नीचे से एक बीड को ऊपर की तरफ मूव करेंगे, हमारे पास आंसर आ जाएगा नाइन, क्योंकि three plus six is equal to nine. Reset करते हैं बीड को। नेक्स्ट हम करना चाहते हैं फोर प्लस सिक्स, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पहले वैल्यू सेट करेंगे फोर। अब हम यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास जो सिक्स बीड्स है वो अवेलेबल नहीं है, तो हम यहाँ पे बिग फ्रेंड जो फॉर्मूला है वो भी अप्लाई नहीं कर सकते। स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला यहाँ पे यूज नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ पे जो बिग फ्रेंड फॉर्मूला है वो हम अप्लाई करेंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं जो बिग फ्रेंड फॉर्मूला है वो प्लस प्लस सिक्स के लिए हमारे पास गिवन है plus ten minus four. Plus ten करने के लिए जैसे कि आप पहले भी जानते हैं जो टेंस रोड है, यूनिट रोड के बिल्कुल लेफ्ट वन फर्स्ट रोड, उसे हम टेंस रोड बोलते हैं, उस पे जाएंगे। टेन प्लस करने के लिए एक बीट को ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो ये हो गया प्लस टेन। माइनस फोर करने के लिए ये जो चार बीड्स हैं लोअर बीड्स, इनको मूव डाउन करेंगे एक साथ, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा टेन, क्योंकि four plus six is equal to ten. इस तरह से हम यहाँ पे जब हमारे पास बीड्स अवेलेबल हैं तो उनको हम डायरेक्टली परफॉर्म करते हैं। जब बीड्स अवेलेबल नहीं होती तो हम वहां पे स्मॉल फ्रेंड या बिग फ्रेंड का यूज करते हैं। अब हम रीसेट करते हैं बिग बीड्स को। नेक्स्ट है हमारे पास five plus six. Five plus six करने के लिए पहले वैल्यू सेट करेंगे फाइव, अपर बीड को नीचे मूव करके फाइव वैल्यू सेट हो चुकी है। अब हम सिक्स ऐड करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे देखेंगे जो बीड्स हैं वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे हम स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते, यहाँ पे बिग फ्रेंड फॉर्मूला भी यूज नहीं हो सकता, इसीलिए यहाँ पे हम करेंगे कंबिनेशन प्लस फॉर्मूला, क्योंकि जो कंबिनेशन प्लस फॉर्मूला है वो स्मॉल फ्रेंड और बिग फ्रेंड का कंबिनेशन होता है, इसीलिए हम यहाँ पे इसको यूज करेंगे। जो प्लस सिक्स का कंबिनेशन फॉर्मूला है वो है plus ten minus five plus one. सबसे पहले हम यहाँ पे सपोज करना चाहते हैं फाइव प्लस सिक्स, सबसे पहले हम करेंगे प्लस टेन। प्लस टेन हम इसीलिए करेंगे क्योंकि जो हमारे पास फॉर्मूला है वो है plus ten minus five plus one. सबसे पहले हम करते हैं प्लस टेन। प्लस टेन करने के लिए हम टेंस रोड पे जाएंगे, इस रोड इस बीड को ऊपर की तरफ मूव करेंगे, प्लस टेन हो चुका है। अब हम करेंगे माइनस फाइव। माइनस फाइव करने के लिए हम क्या करेंगे, इस बीड को अपर बीड को ऊपर की तरफ मूव करेंगे और प्लस वन करने के लिए नीचे से एक बीड को ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा इलेवन, क्योंकि five plus six is equal to eleven. यहाँ पे आप एक चीज का हमेशा ध्यान रखेंगे कि जब भी हम ये फॉर्मूला हम अप्लाई करना चाहते हैं तो हम राइट हैंड के थंब और इंडेक्स फिंगर का यूज करेंगे जब हमें टेंस अप करना है या वन अप करना है, और जब हमें फाइव को माइनस करना है तो हम यहाँ पे लेफ्ट हैंड का यूज करेंगे, लेफ्ट हैंड के थंब का। रीसेट करते हैं बीट्स को। Thank you.